घरेलू एयरलाइंस स्पाइसजेट मुश्किल दौर से गुजर रही है। डीजीसीए ने स्पाइसजेट के विमानों में आई तकनीकी गड़बड़ी के मद्देनजर आठ हफ्तों तक उसकी पचास परसेंट उड़ानें रोक दी थी। स्पाइसजेट के विमानों में 19 जून से 11 जुलाई के बीच तकनीकी खराबी में के करीब 9 मामले सामने आए थे। ये एक संकट था। अभी ये खबरें चल ही रही थी, इससे हम उभर नहीं पाए थे। तब तक खबर अब ये भी आने लगी कि स्पाइसजेट के प्रमोटर कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बेच सकते हैं। 24 परसेंट तक ये हिस्सेदारी बेची जा सकती है। सर, एयरलाइन सेक्टर आपको लगता है स्पाइसजेट का मुश्किलों में फंसना एयरलाइन सेक्टर की फिर दिक्कतों को दिखाता है?
हम्म, और ये भारत के एविएशन सेक्टर के साथ के साथ चुनौतियाँ कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। हम एक तरफ ऐसी खबरें सुनते हैं, कासा एयरलाइंस जैसी नई एयरलाइंस आ रही, दूसरी जो चलती हुई स्थापित एयरलाइंस हैं वो घाटों के कारण बुरे संक, बुरी तरह संकट में। हम पहले स्पाइस जेट का आ, की समस्या समझते हैं, फिर हम देखते हैं कि इसका बड़ा परिदृश्य भारत के एविएशन सेक्टर के संदर्भ में क्या दिखाई देता है। स्पाइस जेट का एक्यूमुलेटेड लॉस करीब चार हज़ार करोड़ रुपए का है, चार हज़ार दो सौ तेईस करोड़ रुपए का है। जो आंकड़े बताते हैं पिछले साल दिसंबर 2021 तक एयरलाइन ने अपना लॉस बारह सौ सड़सठ करोड़ रुपए रिपोर्ट किया था। इसके बाद से लॉस के नंबर्स हमें नहीं आए हैं। आ, घाटा तो है ही क्योंकि आ, हम दो साल के लॉकडाउन के कारण एविएशन इंडस्ट्री पूरी दुनिया में बुरी तरह प्रभावित हुई। भारत की जो सबसे बड़ी एयरलाइंस है आ, फ्लीट के आधार पर इंडिगो, उसको भी घाटा हुआ। हालांकि इंडिगो ने अपने तिमाही नतीजों में अच्छी रिकवरी दिखाई है, घाटे में कमी हुई है, लेकिन स्पाइस जेट की समस्या आर्थिक रूप से भी, तकनीकी रूप से भी और कारपोरेट प्रबंधन की दृष्टि से भी तीन तीन तरफ की समस्या है। एक तो घाटा जो 4000 करोड़ का संचित घाटा है क्योंकि कंपनी की उड़ानों पे प्रभाव पड़ा था। दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ है कि कंपनी की के, के रखरखाव में, मेंटेनेंस में इश्यूज आए और इसके लिए उसका बड़ा फ्लीट ग्राउंड किया गया, जिसके कारण जो मौजूदा डिमांड निकलना शुरू हुई बाजार खुलने के बाद और एविएशन सेक्टर के खुलने के बाद, उसका भी लाभ कंपनी को नहीं मिला। और तीसरी बात यह कि बोर्ड रूम में भी कई सारे समस्याएं हैं, जैसे कि दिसंबर में ऑडिटर्स ने कंपनी के, आ, के आ, घाटे बढ़ने की और बहुत सारी चीज़, बहुत कई सारी सारी अकाउंटिंग चैलेंजेस के बारे में भी सवाल उठाया था। ऐसी परिस्थिति में स्पाइस जेट के प्रबंधन शायद अपनी हिस्सेदारी बेचने के लिए किसी हिस्सेदार की तलाश कर रहे हैं।
बेचने के बाद
नाम नहीं स्पष्ट है, पर बाजार में ऐसी चर्चा है कि शायद मध्य पूर्व की कोई एयरलाइंस स्पाइस जेट में इस हिस्सेदारी को खरीदने में इंटरेस्टेड हो सकती है। लेकिन हमें यहाँ एक चीज़ समझना ज़रूरी है शुभम कि भारत के एयरलाइन सेक्टर की आ, की चुनौतियाँ हमें हर पाँच छः साल बाद, सात साल बाद भारत में एक एयरलाइंस बैठती या बंद होती दिखाई देती है।
सामने उभर गए
अच्छे दिनों में भी जेट एयरवेज बंद हो गई, डूब गई, क्योंकि कंपनी के गलत फैसले थे, उन फैसलों का नुकसान हुआ। आ, किंगफिशर एयरलाइंस प्रवर्तकों के मनमाने कर्ज और गलत ढंग से ऑपरेशन के कारण बैठ गई और अब स्पाइस जेट को कोविड का लॉकडाउन, कंपनी का कुप्रबंधन, एटीएफ की लागत, ये सारी चीज़ें इसे ले, ले डूबा है। और इधर हम भारत में नई एयरलाइंस की शुरुआत होती देख रहे हैं। भारत के एविएशन सेक्टर में अभी भी उतनी ताकत या उतनी मजबूती कंपनियों में नहीं आ पाई है कि वो एक निगेटिव फेज़ का एक या दो साल के कठिन दौर का सामना कर सकें। इंडिगो भी लड़खड़ाई थी, लेकिन इंडिगो भी को, लेकिन इंडिगो को भी घाटे से उभरने में थोड़ा सा लंबा वक्त लगेगा। पर स्पाइस जेट अगर बिकती है या भारत की भारत की अपनी एयरलाइंस थी, भारत के अंदर बनी थी, अगर स्पाइस जेट बिकती है, इसमें विदेशी निवेशकों की की हिस्सेदारी आती है, तो ये एविएशन सेक्टर में एक बड़े उथल पुथल का रास्ता खोलेगी।